नमस्ते दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल GDS info में। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि GDS का ऑथेंटिक अपडेट का मतलब ही है GDS info। आज आप लोगों से एक बहुत बढ़िया चीज़ डिस्कस करेंगे। क्या है कि GDS को TRCA के साथ कौन सा अलाउंस मिलता है। ऐसे तो आपको बहुत सारे लोग बहुत कुछ कह सकते हैं, लेकिन आपको पता है कि GDS info जो कहते हैं सिर्फ ऑथेंटिक अपडेट ही देते हैं। ओके, तो यहाँ पे हम डाक भवन से पाया हुआ ये आप देख सकते हैं, पोस्टल डायरेक्टरेट से न्यू दिल्ली से इसको रिलीज़ किया गया है। और इसमें क्या है, एक क्वेश्चन का आंसर दिया गया है। One GDS asked me in addition to the TRCA what other facilities are available to GDS. Okay, तो एक GDS को एक अदर फैसिलिटीज़ के तौर पे क्या क्या मिलता है वो आज इस वीडियो में हम क्लियरली डिस्कस कर लेंगे। ओके, और ये 100% ऑथेंटिक भी होगा। तो आपको अगर हमारा एफर्ट अच्छा लग रहा है तो subscribe करके बेल आइकॉन को दबा दीजिएगा, क्योंकि उससे हमारा वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचता है। और अगर आप बेल आइकॉन को नहीं दबाते हैं तो वीडियो जो है छूट जाता है। ओके, और subscribe ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि उससे हमको मोटिवेशन मिलता है नेक्स्ट वीडियो बनाने में। ओके, पिक्चर क्वालिटी का थोड़ा इशू है यहाँ पे, पिक्चर क्वालिटी थोड़ा थोड़ा बहुत आपको उसका अच्छा नहीं पहुँचेगा, लेकिन फिर भी थोड़ा सा एडजस्ट कीजिएगा, क्योंकि आ, हम बोल दे रहे हैं, टोटल कम्प्लीटली कह तो रहे हैं, उससे थोड़ा सुन के आइडिया लगा लीजिएगा। ओके, पहले बात है education allowance of six thousand annual per child is admissible for first two children. मतलब एक GDS एम्प्लॉय के फर्स्ट टू चिल्ड्रेन के लिए पर एनुअल एनुअल आपको सिक्स थाउजेंड रुपीज़ आप ले सकते हैं डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट से। एनुअल सिक्स थाउजेंड रुपीज़ अगर आप GDS है तो आपके बे, बेटों बेटे बेटियों के पढ़ाई के लिए आप डिपार्टमेंट से ले सकते हैं एनुअल एक साल में छः हज़ार रुपये एक, एक लड़का या लड़की के हिसाब से पर चाइल्ड, और ये दो चाइल्ड फर्स्ट टू चाइल्ड को ये मिलेगा। ओके, उसके बाद क्या है, financial assistance in cases of natural calamities like fire, floods etcetera five thousand rupees. मतलब दुर्घटना किसके साथ नहीं होता है। अगर समझ लीजिए कि आपके एरिया में बाढ़ आ गया है, ठीक है, सेवरल साइक्लोन जैसे कि फनी था, ठीक है, और जकात, ऐसा बहुत सारा घूर्णिझड़ हुआ था, तो अगर ऐसा आपके एरिया में बन्ना या फिर फ्लड होता है तो आपको जो है पाँच हज़ार रुपये का भुगतान सरकार करेगा। अगर और या फिर अगर आपके ऑफिस में गलती से आग लग जाता है, ऐसे केसेस में फाइव थाउजेंड रुपीज़ आपको मिल सकता है। Financial assistance in case of employee suffering from COVID nineteen. अगर भगवान ना करे कि लेकिन आपको कोविड हो गया है तो आप मैक्सिमम बीस हज़ार रुपये का सुविधा ले सकते हैं डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट से। Financial assistance to families of deceased GDS R S ten thousand rupees. कोई ऐसा GDS हो सकता है जो सेवरल इलनेस से जूझ रहा है, ठीक है, जिसको बहुत बड़ा बड़ा बीमारी जो है कैंसर टाइप का कुछ या ऐसा कुछ अगर होता है तो उसके फैमिलीज़ को जो है दस हज़ार रुपये का मंथली सपोर्ट दिया जाएगा। नहीं, मतलब टोटल सपोर्ट दस हज़ार का दिया जाएगा, ठीक है, मंथली नहीं है, मैं गलत बोला। Death due to terrorist activity, dacoity while in duty, अगर GDS आदमी का डेथ हो जाता है, एक GDS एम्प्लॉय का डेथ हो जाता है, अगर कोई टेररिस्ट एक्टिविटी या फिर डकैती में उनसे छीना जाता है और उनके मार दिया जाता है, तो उसके दौरान उनको एक लाख पचास हज़ार रुपीस आपको मिल सकता है। In case of death due to riots, attack by robbers, terrorist while not in on duty, मतलब आप ऑन ड्यूटी नहीं है, आपके घर में है, लेकिन आप कोई रायट या फिर कोई अटैक में मारे जाते हैं तो आपको बारह हज़ार रुपीस मिलेगा। In case of GDS while being on duty due to accident R S पच्चीस हज़ार, मतलब अगर आपका कोई एक्सीडेंटली डेथ होता है ड्यूटी पे रहते टाइम तो आपको पच्चीस हज़ार रुपये मिल सकता है। Funeral expenses on death of GDS payable in cases in which last rites of deceased GDS are performed by brothers or sisters or near relatives in the absence of any other next of kin. अगर उनका कोई डी GDS का कोई बेटा नहीं है तो उनके रिलेटिव को जो है, अगर कोई बेटा नहीं है तो उनके रिलेटिव को GDS का फ्यूनरल के खर्चे जो श्राद्ध होता है उसको करवाने के लिए पाँच हज़ार रुपये दिया जाएगा, ठीक है। डिपार्टमेंट पोस्ट GDS को सुविधा तो देता है लेकिन ये बहुत कम है, ठीक है। ये आपको एक बार में सुनने में ऐसा लग रहा है कि बहुत बढ़िया, ठीक है, ओहो ये तो एक्सपायर हो जाएगा, डिलीट मैसेज, ओके, ठीक है। तो ये सुनने में ज़्यादा लग रहा है लेकिन ये बहुत ज़्यादा रकम नहीं है। Financial assistance in case of major surgical operations, अगर आपको कोई मेजर सर्जिकल ऑपरेशन करना हो तो हो तो like cancer, brain haemorrhage, kidney failure, transplant, heart surgery, अगर ऐसा कुछ करना हो तो गवर्नमेंट आपको बीस हज़ार रुपये असिस्ट करेगा, देगा बीस हज़ार रुपये आपको। In case of accident of GDS while being on duty requiring hospitalisation for more than three days, पाँच हज़ार रुपये आपको मिलेगा। अगर आप GDS हो, आपको ड्यूटी पे रहते टाइम अगर आपको हॉस्पिटलाइजेशन करना पड़े तो आपको पाँच हज़ार रुपये मिलेगा। Financial assistance to nutritional diet to GDS suffering from TB only for a maximum period of six months. Provide GDS put at least six years of service. Treatment is taken in government hospital. Indoor treatment R S चार सौ per month, four thousand, sorry, four hundred per month. Outdoor treatment होगा तो टू हंड्रेड पर मंथ। अगर आप ट्यूबरक्यूलोसिस अगर आपको है तो ये आपको मिलेगा। उसके बाद एक बहुत बढ़िया जो है grant scholarship under educational schemes to children of GDS as per existing terms and conditions. I I T, I I M S, I I M हज़ार रुपये per month for technical degree degree course दो सौ अस्सी per month, for diploma course एक सौ नब्बे per month, for B A, B S C, B com degree course one fifty per month, for I T I certificate course नौ सौ चालीस पर एनम।
ठीक है, अगर आपका जो, अ, आपका जो चिल्ड्रन है, आपका जो बेटा है या फिर बेटी है, वो अगर इनमें से कोई कोर्स ले रहा है, जैसे कि हमने कहा क्या, तो आपको इतना स्कॉलरशिप मिलेगा पर मंथ, ठीक है। I I T, I I M S, I I M अगर ऐसे बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन से पढ़ रहा है तो हज़ार रुपये पर महीने का। टेक्निकल डिग्री अगर ले रहा है तो दो सौ अस्सी रुपये पर महीने का, जैसे कि इंजीनियरिंग हो गया। डिप्लोमा कोर्स अगर ले रहा है तो एक सौ नब्बे रुपीज़ पर महीने का। B A, B S C, B com degree अगर ले रहा है तो one fifty rupees per month मिलेगा। और I T I certificate course के लिए नौ सौ चालीस रुपीज़ पर एनम इनको मिल सकता है। ओके, उसके बाद क्या है, incentive for excellence in academic achievement of tenth twelfth class in circle region for first position. अगर आप जो है क्लास टेंथ या फिर ट्वेल्थ क्लास में सर्कल पर रीजन में अगर अगर फर्स्ट आए आपका बेटा है तो उनको हज़ार रुपये, सेकेंड पोजीशन के लिए आठ सौ रुपये, थर्ड पोजीशन के लिए सात सौ रुपये, फोर्थ पोजीशन के लिए छः सौ रुपये और फिफ्थ पोजीशन के लिए पाँच सौ रुपये मिलेगा स्कॉलरशिप। और scholarship for physically handicap children of GDS for maximum eight years as per existing terms and conditions R S दो सौ पर मंथ हमको मिल सकता है। रीपेएबल लोन तो आप ले ही सकते हैं डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के रूल और कंडीशंस के तहत। उसके बाद one time repayment at the time of retirement, आप जो है लोन जब लेंगे तो ये लोन का इशू है, इसको अलग से वीडियो में हम डिस्कस कर लिए हैं। GDS का लोन अगर आप सर्च करेंगे तो मिल जाएगा, ठीक है, GDS info में है। Scheme will be contributory in nature with a component of grant in aid central postal welfare fund of the department. Each GDS will contribute R S twenty per fund per month. इसको आपको देना होता है गवर्नमेंट को कि ये एक वेलफेयर फंड, फंड सरकार चलाता है। GDS who has not deemed any kind of assistance or grant from Cycle Welfare Contributory Fund in his entire service will be paid a lump amount at a time of retirement. अगर आप साइकिल वेलफेयर फंड में हर महीने दो बीस रुपये देते हैं और आपको कुछ नहीं प्रॉफिट मिला तो आपको एक लमसम अमाउंट, एक बहुत बढ़िया अमाउंट आपको रिटर्न कर देगा, ठीक है, पोस्टल लाइफ जो है वेलफेयर फंड जो है, ठीक है। तो ये कैसा लगा ये वीडियो, थोड़ा लंबा ज़रूर है लेकिन आपका प्रॉफिटेबल वीडियो है ये, ओके। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा और हमारे साथ बने रहने के लिए शुक्रिया आपको। Okay, good bye, visit again.